हुआ है है जैसा एक आप जाने कि अप्रप्राउं कि उसके और राइन को पढ़ाया है इस दिये दिये भासा, परिभाषा, लिखिक और मौकिक परिभाषा है भाषा, अपने विचारों तथा फारों तक पुछानी का माध्यन भाषा कहलाती है मुखित भासा हम मुख से जो कुछ बोलते हैं तथा कानों से जो कुछ सुनते हैं उससे भासा का मुखित रूम कहते हैं लिखित भासा जो कुछ लिख कर पढ़ते हैं वे समझते हैं वह भासा का लिखित रूम होता है झाल